दोस्तों, आज के ज़माने में कांतारा जैसी मूवी को कौन नहीं जानता। कांतारा एक ऐसा नाम है जिसे सुनते ही मूवी की स्टोरी पूरी दिमाग में घूम जाती है, क्योंकि यह मूवी भूलने वाली नहीं, याद रखने वाली थी। हिस्ट्री मेकिंग मूवी जो अपने बिल्कुल बहुत ही कम बजट होने के बाद भी सुपर डुपर हिट निकली थी और अगर इसका दूसरा सिक्वल भी आएगा तो वह सुपर हिट जाएगा, क्योंकि कुछ इसकी स्टोरी भी इसी तरीके से रखी गई है। और अगर इसके बाद देखें तो Toby movie का ट्रेलर देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि यह मूवी भी बिल्कुल कांतारा की तरह ही सुपर डुपर हिट जाएगी, क्योंकि मूवी का कॉन्सेप्ट बहुत दमदार है। और एक बात और बता दूँ कि पहले ये होता था कि सुपरस्टार है तो मूवी सुपरहिट जाएगी, वरना कुछ नहीं। लेकिन आज का जो यूथ चल रहा है उसमें एक बात बिल्कुल क्लियर है कि public is the king. Public जिसे चाहे उसे स्टार बना सकती है और जिसे चाहे उसे धूल में मिला सकती है। पब्लिक के आगे किसी की नहीं चलती, जैसे कि जनता जिसे अपना प्यार देगी वही सुपरहिट होगा और जिसे अपना प्यार नहीं देगी वह सुपरहिट से हो चाहे ना हो, वो बिल्कुल कचरा समझा जाएगा। और यही कांतारा के साथ भी हुआ था, पब्लिक ने उसे बहुत प्यार दिया था तो सुपरहिट चली गई थी। और Toby movie को साथ भी ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि कांतारा में एक गॉड होता है जो कि अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए अवतार लेता है या एक आदमी के शरीर में आता है और दुष्टों का नाश करता है। वहीं अगर इस मूवी की ट्रेलर को देखा जाए तो उसमें भी यही दिखाया गया है कि गॉडेस ऑफ डेथ यानी मौत की देवी आ चुकी है अपना बदला लेने के लिए। मरे हुए इंसान जिंदा हो गए हैं और इसमें दोस्तों एक कैरेक्टर है जिसका नाम टोबी है। वो दोस्तों उस कैरेक्टर की तीन पर्सनालिटी इस मूवी में दिखाई गई है। एक तो जो बूढ़ा हो गया है और बिल्कुल लाचार सा दिख रहा है, दूसरा वह बिल्कुल एकदम से गैंगस्टर टाइप लग रहा है और तीसरा बिल्कुल सादा सिंपल साधु टाइप जो किसी से लड़ता झगड़ता नहीं, बिल्कुल अपने स्टाइल में ही मगन रहता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें कोई मरकर भी जिंदा हो गया अपने मकसद को पूरा करने के लिए। मूवी रिवेंज एक्शन टाइप होने वाली है और कांतारा से इसमें टेन टाइम एक्शन ज़्यादा दिया गया है, दस गुना इसमें ज़्यादा एक्शन रखा गया है ताकि जनता बिल्कुल ऑडियंस पागल हो जाए इसे देखकर। और मौत की देवी की कहानी तो क्या ही बताऊं मैं आपको, अब नाम सुनते ही पता चल रहा है कि मौत तो होने ही वाली है, चाहे वो किसी की भी हो। मूवी क्रिमिनल वाली भी थोड़ी लग रही है क्योंकि पुलिस का खेल थोड़ा ज़्यादा ही नज़र आ रहा है इसमें, और कांतारा में पुलिस काफ़ी थी लेकिन उसमें उसके खिलाफ थी और इसमें हो सकता है इसके भी खिलाफ हो या क्या है इस मूवी की कहानी, ये तो मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन एक बात क्लियर है कि मूवी काफ़ी सुपरहिट निकलने वाली है, क्योंकि जिस तरीके से मूवी का ट्रेलर एडिट किया गया है और इसकी बीजीएम गूज़बम्स ला देती है दोस्तों। और एक एनिमल वाला सीन जब वो घोड़े पर बैठ कर लोगों के पास जाता है, वो सीन तो गूज़बम्प ही ला देता है, क्योंकि किसी ने नहीं सोचा था कि पब्लिक के बीच में ऐसे सीन भी ट्रेलर में रखे होंगे किसी ने कि बिल्कुल बिना कपड़ों में किसी घोड़े पे या किसी जानवर पे बैठकर लोगों के बीच में जाए, जहाँ पर सभी के होश उड़ा दे, वहाँ पर जो लोग उन्हें ट्रेलर के अंदर जो देख रहे हैं उनके भी गूज़बम्प आ गए कि ये क्या है। और एकदम से ऐसा लगता है कि टोबी वाला कैरेक्टर जो है वो बोल नहीं सकता, इसीलिए वह जब अपनी पहली फाइट में हमें देखता है तो उसके ना हाथ पे टोबी लिखा हुआ होता है, जो कि उसका नाम बता रहा था कि मेरा नाम टोबी है, मुझे भूलना मत, मुझे याद रखना, क्योंकि लोग उसे भूल भी सकते हैं। तो वो अपना नाम बता रहा था या और भी बहुत कुछ कहना चाहता है, क्योंकि वो अगर वो बोल सकता तो बहुत कुछ कहता और बहुत कुछ करने वाला भी था। और सेकंड टाइम पुलिस जीप में हम देखते हैं तो तब वो उसके हाथ पे कुछ लिखा होता है, लेकिन वह क्लियर इसमें दिखाई नहीं देता कि उसमें लिखा क्या है, लेकिन उस पर कुछ तो लिखा था और वो कुछ कहना चाहता था उस टाइम पे, लेकिन क्या करे वो उसमें समझ में ही नहीं आया। लेकिन फिर भी ट्रेलर काफ़ी अच्छा था, बीजीएम काफ़ी सही रखी गई है, इसमें लाइटिंग कलर इफेक्ट काफ़ी तगड़े दिए गए हैं। तो ट्रेलर को देखते हैं तो एकदम गूज़बम्प्स ही आ जाते हैं दोस्तों कि ट्रेलर काफ़ी अच्छा रखा गया है। बाकी आपने ट्रेलर देखा या नहीं हमें comment करके ज़रूर बताएं और हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक आप इस ट्रेलर को देखिए या हमारे साथ बने रहिए यूनिवर्सल explain में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि हमारी पब्लिक या ऑडियंस बढ़ती रहे, क्योंकि पब्लिक इज़ द किंग और हमारे साथ तो पब्लिक बहुत कम है, तो पब्लिक को बढ़ाइए दोस्तों और थोड़ा हमें भी सपोर्ट करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिए यूनिवर्सल explain के साथ।